The DAWN EXPRESS, आईना सच का।
नोबेल पुरस्कार विजेता मलाला यूसुफजई की जीवन पर बनी फिल्म गुल मकई कल 31 जनवरी 2020 को रिलीज हो रही है। पाकिस्तानी मूल की मलाला का जन्म पाकिस्तान की स्वात घाटी की मिंगोरा में 12 जुलाई उन्नीस में एक पश्तो परिवार में हुआ था। मलाला के पिता का नाम जियाउद्दीन यूसुफजई है। मलाला ऐसे समाज से आती हैं जहां बेटियों के जन्म पर खुशियां नहीं मनाई जाती। मलाला के पिता ने न सिर्फ इसे तोड़ते हुए मलाला का जन्मदिन मनाया, बल्कि तालिबान के फतवे के बावजूद मलाला को पढ़ने के लिए भी स्कूल भेजते थे। मलाला खुद भी लड़कियों को पढ़ने के लिए प्रेरित करती थी, जिसके कारण उन्हें तालिबान द्वारा जान से मारने की धमकियां मिला करती थी। इन धमकियों का परवाह किए बिना मलाला ने अपनी पढ़ाई जारी रखी। एक दिन स्कूल से वापस आते वक्त तालिबान के आतंकियों ने स्कूल बस को रोका तथा बस में सवार बच्चों से पूछा कि मलाला कौन है। इस पर मलाला ने बिना डरे आगे आकर कहा कि वह है मलाला। इसके बाद तालिबान आतंकियों ने सीधे उसके सर में गोली मार दी। इलाज के लिए मलाला को पाकिस्तान आर्मी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान मलाला कोमा में चली गई। इसके बाद मलाला को इलाज के लिए ब्रिटेन ले जाया गया, जहां उसके सर का पांच ऑपरेशन किए गए और वह पूर्णतः स्वस्थ हो गई। ब्रिटेन में सन 2013 में मलाला के सोलहवें जन्मदिन को मलाला डे के रूप में मनाया गया। इसी साल ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ एवं अमेरिका के राष्ट्रपति बराक ओबामा ने मलाला से मुलाकात की। 2013 से ही मलाला ने अलग अलग विश्वविद्यालयों एवं कार्यक्रमों में लेक्चर देना शुरू किया। मलाला ने अपना पहला लेक्चर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में दिया। 10 अक्टूबर 2014 को मलाला को संयुक्त रूप से शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। इसके बाद मलाला ने लड़कियों की शिक्षा एवं सशक्तिकरण के उद्देश्य से मलाला फाउंडेशन की स्थापना की। मलाला के इस फाउंडेशन को विश्व के कई देशों से पुरस्कार एवं नगद राशि प्राप्त हुआ। मलाला अब पाकिस्तान की एक अनजान सी लड़की नहीं, बल्कि एक विश्व प्रसिद्ध हस्ती के रूप में अपना जीवन व्यतीत कर रही हैं। अब मलाला हर विषय पर अपना विचार एवं प्रतिक्रिया व्यक्त कर रही हैं।
भारतीय संसद द्वारा जम्मू एवं कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद पाकिस्तान ने इसको लेकर पूरे विश्व में भारत विरोधी एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। इसी भारत विरोधी प्रोपेगेंडा का हिस्सा बनते हुए मलाला ने भी 14 सितंबर 2019 को एक के बाद एक कई ट्वीट कर डाले, जिसकी भाषा भारत के प्रति शंका वाली तथा पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाने वाली थी। अपने ट्वीट में मलाला ने कहा कि कश्मीर में हज़ारों लोगों को बंदी बना लिया गया है, बच्चे घरों में कैद हैं, संचार व्यवस्था पूरी तरह से ठप है। मलाला ने यह भी कहा कि उसने चार कश्मीरी लड़कियों से बात की जिन्होंने बताया कि वे यह अत्याचार दशकों से झेल रहे हैं। यह एक गौरतलब करने वाली बात है कि जब संचार व्यवस्था पूरी तरह से बंद है तो मलाला ने चार कश्मीरी लड़कियों से बात कैसे कर ली। एक बात स्पष्ट है कि अनुच्छेद 370 एवं 35 ए को लेकर मलाला की भाषा भी वही है जो पाकिस्तान सरकार, पाकिस्तान आर्मी एवं पाकिस्तानी जिहादी संगठनों की है। मलाला और पाकिस्तान आर्मी एवं जिहादी संगठनों की कठपुतली बनती जा रही है। पिछले दिनों मलाला का परिवार पाकिस्तान गया था, जहां उन्हें रेड कारपेट welcome मिला तथा पूरे पाकिस्तान में एक वीवीआईपी की तरह घुमाया गया। मलाला स्वयं एक पख्तून है, लेकिन उन्होंने कभी उनकी आवाज़ नहीं उठाई। पख्तून मानवाधिकार कार्यकर्ता गुलालाबई एवं सांसद अली वजीर को जेलों में डाला हुआ है। अनेक पख्तूनों एवं बलूचों को मारा जा चुका है। पाकिस्तान में रह रहे हिंदू, सिख एवं ईसाइयों पर बहुत अत्याचार हो रहा है। उनकी बहन बेटियों को उठाकर जबरन धर्म परिवर्तन कराकर शादी कर दी जा रही है और यह सब जानते हुए मलाला इन पर कभी अपनी प्रतिक्रिया नहीं देती। जैसा कि मलाला खुद कहती हैं, मलाला फाउंडेशन का काम लड़कियों के शोषण के विरुद्ध आवाज़ उठाना और उनकी पढ़ाई पर ध्यान देना है, लेकिन फिर भी मलाला चुप है। मलाला, कम से कम आप नोबेल शांति पुरस्कार की इज्जत रखते हुए विश्व में जिन्होंने भी आपकी मदद की, आप उसका सम्मान रखें। मलाला, आपकी भारत विरोधी रुख एवं पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों पर हो रहे अत्याचार पर आपकी चुप्पी को देखते हुए आपकी फिल्म गुल मकई पर भारतीयों को क्या रुख अख्तियार करना चाहिए? सभार एवं विवरण, टैग टीवी एवं अनटोल्ड हिंदी। नमस्कार, धन्यवाद।